Samsung की upcoming flagship series, Galaxy S24 series इन दिनों technology field में काफी जादा चडचा का विशह बनी हुई हैं देखा जाए तो iPhone 15 series और Google Pixel 8 series के बाद सभी को Samsung के S24 series का इंतिजार है Korean Electronic Industry Media, The Alec की exclusive report की माने तो Galaxy S24, Galaxy S24 Plus और Galaxy S24 Ultra को 17 January को globally launch किया जाएगा इसके अलावा Samsung ने Galaxy Z Fold 7 और Galaxy S25 जैसे दो साल बाद आने वाले devices के लिए ट्रेड मार्क भी अपलाए कर दिया है पिछले कुछ महीनों में कमपनी ने AR Glass और Smart Ring जैसे नए product category के लिए ट्रेड मार्क अपलाए किया हुआ है अब कहा जा रहा है कि Galaxy S24 series एक AI phone series होगी Samsung के और जानकारी मिली थी कि कमपनी का पूरा focus AI पर है अब कमपनी ने confirm भी कर दिया है कि Galaxy AI experience को जल्दी पेश किया जाएगा S24 series में काफी सारे AI features जैसे देखने को मिलेंगी आपको हाल ही में Google Pixel 8 series जो launch हुई थी उसमें जो AI features आपको देखने को मिले थे लॉंच किया जाएगा ब्रेंड ने AI phone और AI smartphone जैसे शीशकों के लिए ट्रेड मार्क रेस्टेट किये हैं जिसे संकेद मिलता है कि वह AI पर अपना ध्यान किंद्रित कर रहे हैं Samsung ने Augmented Reality glasses के अलावा Television, Smartphone screen और Magic Pixel Pixel Magic और Flex Magic Pixel जैसे नाम और लोगों वाले अन्य उत्पादों के लिए भी ट्रेड मार्क अपलाई किये हैं यह संकेद देता है कि AI Galaxy S24 सीरीज में एक महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी अब AI की बात हो रही है तो हाल ही में लॉंच हुए Google Pixel 8 सीरीज में फोटोग्राफी को लेकर कम्पनी ने AI का काफी बहतर तरीके से इस्तेमाल किया है अगर आपने हमारा Google Pixel 8 का रिव्यू नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं यहां उपर आई बटन पर मैं लिंक ड्रॉप कर देता हूं तो आप यहां पर जाकर देख सकते हैं बागी AI के वारे में आपकी क्या राय है आप हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में बता सकते हैं साथी Galaxy S24 के वारे में आप और क्या जानना चाहते हैं आप हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो लाइक करें साथी अपने हों दोस्तों को भी शेयर करें जोगी जानना चाहते हैं कि Galaxy S24 सीरीज में क्या फीचर्स मिल सकते हैं